हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आपका स्वागत है एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं cyclical stocks की। तो जब मैंने अपनी पिछली वीडियो डाली थी तो मुझसे बहुत से लोगों ने कहा कि मैं उन्हें एक्सप्लेन करूं कि आखिर cyclical stocks क्या होते हैं, उन्हें कैसे एनालाइज किया जाता है और कब उनमें एंट्री ली जाती है, कब उनमें एग्जिट डिसीजन लिया जाता है। तो अगर हम एक वैल्यू इन्वेस्टिंग फ्रेमवर्क की बात करें तो वैल्यू इन्वेस्टिंग के तहत हम किस तरीके से जो है cyclicals में अच्छा पैसा बना सकते हैं, आज मैं इसी बारे में बात करूंगा। तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हो ये जानने में तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट करे चलिए शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस वीडियो में मैं किस किस बारे में बात करने वाला हूं। तो इस वीडियो में मेनली चार चीज़ों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहली चीज़ है कि cyclicals होते क्या हैं और कौन-कौन से सेक्टर्स और कौन-कौन सी कंपनी cyclicals में आती हैं। उसके बाद बात करेंगे कि कैसे आइडेंटिफाई करें कि कोई कंपनी साइक्लिकल है या नहीं। उसके बाद बात करेंगे कि cyclicals में एंट्री कब लेनी चाहिए, यानी कि वो क्या चीज़ें हैं जो हमें देखनी चाहिए मतलब cyclicals में एंटर करने से पहले। और फाइनली बात करेंगे कि cyclicals में एग्जिट कब करना चाहिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर cyclicals होते क्या हैं। तो cyclicals या cyclical companies जो होती हैं, कुछ ऐसी कंपनीज होती हैं जिनमें cycles बनती हैं। अब cycles जो हैं दो तरीके की होती हैं, एक होती है इकोनॉमिक साइकिल और एक होती है बिजनेस साइकिल। और जो कंपनीज हैं वो इन दोनों से ही इम्पैक्ट होती हैं। तो जो इकोनॉमिक साइकिल होती है वो आपकी इकोनॉमी से डायरेक्टली लिंक्ड होती है। तो जैसे जैसे आपकी इकोनॉमी एक्सपैंड करती है तो आपकी इकोनॉमिक साइकिल जो है एक पीक बनाती है, और जब इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट करती है तो वो एक ट्रफ बनाती है। वहीं एक दूसरी साइकिल होती है जिसे हम बिजनेस साइकिल कहते हैं, जो कि एक हर इंडस्ट्री स्पेसिफिक होती है। तो जैसे अगर हम बात करें तो स्टील सेक्टर हुआ, या फिर जो है कोई भी कमोडिटी लेते हैं, ऑयल हुआ, या फिर अगर कोई एग्री प्रोडक्ट्स हैं, हर एक की एक अलग-अलग बिजनेस साइकिल होती है जो कि उस बिजनेस उस पर्टिकुलर बिजनेस पे डिपेंड करती है। तो cyclical इंडस्ट्रीज़ को समझने से पहले हमें ये समझना होगा कि आखिर जो बिजनेस cycles होती हैं या इकोनॉमिक cycles होती हैं वो आखिर आती क्यों हैं। तो सबसे पहली बात तो ये समझते हैं कि जनरली जो cyclical stocks होते हैं वो जनरली वो स्टॉक्स होते हैं जिन जिन इंडस्ट्रीज़ में प्राइसिंग पावर नहीं होती। यानी कि अगर मैं सिंपल भाषा में समझाऊं तो उन कंपनीज़ के पास ये पावर नहीं होती कि वो अपने रेट खुद तय कर सकें, यानी कि जो रेट है वो बाज़ार तय करता है बजाय कंपनी के। तो होता क्या है कि डिमांड और सप्लाई की वजह से जो आपका, जब आपकी डिमांड बहुत ज़्यादा होती है और सप्लाई लिमिटेड होती है तो ऑब्वियसली जो उसकी जो कमोडिटी की प्राइस है वो बढ़ जाती है, लेकिन जो आपकी जो उस कमोडिटी को प्रोड्यूस करने की प्राइस है वो लिमिटेड है, वो उतनी ही रहती है। तो होता क्या है कि ऐसे टाइम्स में जब डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम है तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट इंक्रीज़ हो जाते हैं। और अगर आप ROCE वगैरह नंबर्स भी देखेंगे तो हर एक फाइनेंशियल जो आपके नंबर्स हैं वो आपको बहुत अच्छे नज़र आएंगे इस तरीके की कंपनीज़ में। लेकिन ये जो सिनेरियो है जनरली बहुत दिनों तक चल नहीं पाता, क्योंकि होता क्या है कि जो एग्जिस्टिंग प्लेयर्स हैं उन्हें लगता है कि क्योंकि डिमांड इतनी ज़्यादा है और सप्लाई कम है तो क्यों ना हम इसमें केपेक्स करके हम अपनी कैपेसिटी को एक्सपैंड कर सकते हैं। तो और, और जब वो कैपेसिटी एक्सपैंड करते हैं तो होता क्या है कि मोस्ट ऑफ द टाइम सिर्फ एक प्लेयर ऐसा नहीं सोच रहा होता, उस इंडस्ट्री के ज़्यादातर प्लेयर ऐसा ही सोच रहे होते हैं। और वो करते क्या हैं, वो ज़्यादातर प्लेयर्स सब एक साथ केपेक्स कर देते हैं और जब उस केपेक्स के जो एक्चुअली फैक्ट्री लगती है, या, या तो ग्रीन फील्ड होगा या ब्राउन फील्ड एक्सपेंशन होगा, अगले एक दो साल में जब एक्चुअल कैपेसिटी सिस्टम में आती है तो डिमांड तो उतनी अच्छे से नहीं ग्रो करती। डिमांड तो लेट से कि पाँच दस परसेंट से ग्रो करी, लेकिन जो कैपेसिटी है वो फोर्टी फिफ्टी परसेंट से ग्रो कर गई। तो होता क्या है कि आपकी फिर सप्लाई ज़्यादा हो जाती है और डिमांड कम हो जाती है, और जो मार्जिन्स हैं ऑब्वियसली उसकी प्राइस फॉल हो जाएगी उस कमोडिटी की, और जो मार्जिन्स हैं वो डिक्लाइनिंग ट्रेंड में चले जाते हैं। और फिर आने वाले कुछ सालों तक, चार पाँच सालों तक या तीन सालों तक जो आपकी कैपेसिटी यूटिलाइजेशन है वो डिप होती चली जाती है। और फिर धीरे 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 जो है जब तक आपकी जो आ, उस जो उसकी जो डिमांड है वो उसको जो है रीच नहीं कर लेती, तब तक जो है वो एक डाउन साइकिल में चला जाता है। तो ये तो था सबसे पहला कारण। और दूसरा जो कारण है वो है इकोनॉमिक साइकिल। इकोनॉमिक साइकिल का मतलब ये है कि जो इकोनॉमी है ओवरऑल वो कैसा कर रही है, यानी कि ओवरऑल इंडस्ट्री बाकी कंपनीज कैसा कर रही हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ कि अभी अगर हम बात करें तो अभी जो है आपका एग्रीकल्चर जब लॉकडाउन के बाद जो है, क्योंकि रूरल में इतना ज़्यादा कोरोना नहीं फैला था तो जो रूरल इकोनॉमी है वो बहुत अच्छा कर रही थी। तो जितने भी आपके जो है रूफिंग या फिर एग्रीकल्चर से रिलेटेड हुए या फर्टिलाइज़र्स हुए या फिर जो आपका सीमेंट की रूफिंग वाले हुए, जैसे एवरेस्ट इंडस्ट्रीज़ हुआ या फिर सह्याद्री इंडस्ट्रीज़ हुआ, विसाका इंडस्ट्रीज़, इस तरीके के जो कंपनीज़ हैं, और भी बहुत से सेक्टर्स जो कि रूरल इकोनॉमी से लिंक थे, जैसे कि टू व्हीलर्स हुए, वो बहुत अच्छा कर रहे थे। बट ये जो है एक cyclical ट्रेंड है, ये एक परमानेंट ट्रेंड नहीं है। आ, तो ये हमें समझना रहेगा कि भाई कब जो है एक cyclical ट्रेंड होता है और कब जो है एक जो है आपका एक परमानेंट या स्ट्रक्चरल ट्रेंड होता है। जैसे अगर मैं बात करूं कि भाई लाइफ इंश्योरेंस है या फिर एएमसी कंपनीज़ हैं, ये एक स्ट्रक्चरल ट्रेंड है। आने वाले 10-20 सालों तक कंटिन्यूस जो है हमें पता है कि भाई ये ट्रेंड धीरे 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 इंक्रीज़ ही करना है। वहीं काफ़ी ट्रेंड्स ऐसे होते हैं जो कि जो है टेम्परेरी होते हैं और वहीं जो है cycles हमें नज़र आती हैं। और एक और जो रीज़न है जिसकी वजह से cycles होती हैं वो है इंटरेस्ट रेट। तो ऐसी बहुत सी इंडस्ट्रीज़ हैं जो कि आपके जो है डायरेक्टली इंटरेस्ट रेट से इम्पैक्ट होती हैं, क्योंकि बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि महंगी होती हैं, जैसे कि घर हुआ या फिर ट्रक्स हुए या फिर ऑटोज़ या कार्स वगैरह हुई। तो इस तरीके के सेक्टर्स में क्या होता है कि जनरली 70, 80, 90% लोग जो हैं वो लोन लेके वो सामान खरीदते हैं, और लोन लेके जो है जब आपका इंटरेस्ट कॉस्ट कम होती है तो ज़्यादा लोग उसमें ऑब्वियसली घर खरीदते हैं। जैसे अभी जो है एक रेजिडेंशियल जो है हमें बूम नज़र आ रहा है। अगर आप देखेंगे तो सारे ही जो है, चाहे आप अपार्टमेंट्स वाले दे लीजिए, चाहे आप बिल्डर्स ले लीजिए, या फिर जो है अगर आप ऑटोज़ में भी देखेंगे तो ऑटो स्टॉक्स भी काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, क्योंकि जो है अभी इंटरेस्ट जो है काफ़ी ज़्यादा लो चल रहे हैं। तो जो है आपके इंटरेस्ट रेट जो है डायरेक्टली इम्पैक्ट करते हैं आपकी बाकी इंडस्ट्रीज़ को जो कि cyclical होती है। तो अब हमें ये समझना रहेगा कि किस कंपनी के लिए जो है वो आपकी बिजनेस साइकिल कहाँ है और जो है इकोनॉमिक साइकिल कहाँ पर है। तो इन दोनों के बेसिस पे हम पता लगा सकते हैं कि हमें कब एंटर करना है और कब एग्जिट करना है। आगे इसके बारे में हम और डिटेल में बात करेंगे। तो अब हमें ये तो समझ में आ गया कि cyclicals होते क्या हैं। तो अब ये कैसे पता लगाएं कि अगर हमने कोई कंपनी को एनालाइज कर रहे हैं कि वो एक cyclical है या नहीं। तो मैं तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीका लगाता हूँ कि भाई मैं उस कंपनी का बिजनेस मॉडल समझता हूँ और फिर मैं ये सोचता हूँ कि क्या उस कंपनी के पास प्राइसिंग पावर है, यानी कि जो उसका रेट है क्या वो बाज़ार तय कर रहा है या वो कंपनी खुद तय कर सकती है। अगर जनरली जो है अगर ऐसी कोई कंपनी है जिसका रेट बाज़ार तय कर रहा है तो उसे हम एक cyclical कंपनी मान सकते हैं। और दूसरी चीज़ जो मैं देखता हूँ कि आप अगर उस कंपनी की लॉन्ग टर्म आपकी फाइनेंशियल्स को देखेंगे तो भी आपको बहुत क्लियरली समझ समझ में आ जाएगा कि जो है जो कंपनी है वो cyclical है या नहीं। तो अगर आप उस कंपनी के ROCE देखेंगे तो cyclical companies के ROCE क्या होते हैं कि जब अप ट्रेंड में होता है तो ROCE बहुत अच्छी तरीके से बढ़ जाते हैं, 25-30 तक चले जाते हैं। और जब जब आप डाउन ट्रेंड में जाते हैं तो ROCE जो है ज़ीरो के करीब 2-3 परसेंट तक रह जाते हैं, यानी कि FD से भी कम ROCE रह जाते हैं। आ, वहीं जो है साथ साथ अगर आप ये देखेंगे कि जो cyclicals होते हैं ना वो जनरली जो है बहुत ज़्यादा कैपिटल इंटेंसिव बिजनेस होते हैं। तो होता क्या है कि जनरली काफ़ी बार क्या होता है कि जब एक अप साइकिल में होती है ना, तो जब बहुत ज़्यादा अच्छी डिमांड होती है तो और इंटरेस्ट रेट भी लो होते हैं, तो ज़्यादातर कंपनी सोचती हैं कि क्यों ना हम जो है सस्ते इंटरेस्ट रेट का फ़ायदा उठा के अपनी कैपेसिटी एक्सपेंशन कर लें। तो बेसिकली जनरली ये दो तीन चीज़ें अगर आपको नज़र आ रही हैं कि कैपिटल इंटेंसिव बिजनेस है, प्राइसिंग पावर नहीं है, और अगर आपको उसके स्टॉक के चार्ट में भी ऑब्वियसली समझ में आ जाएगा कि भाई उसका जो स्टॉक होता है ना वो हर तीन से चार साल में जो है एक पीक बनाता है और फिर अगले दो तीन साल जो है एक ट्रफ बनाता है। तो इस तरीके की कंपनीज जो है वो cyclical होती हैं। तो स्टॉक के चार्ट को देख के, उसकी ROCE को देख के, उसकी कैपिटल इंटेंसिटी को देख के और साथ साथ उसके बिजनेस मॉडल को समझ के आपको समझ में आ जाएगा कि कंपनी cyclical है या फिर एक structural ट्रेंड है। अगर मैं कुछ cyclical सेक्टर्स की एग्जांपल लूँ तो आप जो है ऑटोज़ ले सकते हैं, एयरलाइंस ले सकते हैं, शिपिंग ले सकते हैं, बैंक्स ले सकते हैं, रियल एस्टेट, होटल्स, या फिर जो है माइनर्स हो गए, रेस्टोरेंट्स हो गए, या फिर जो है कोई भी कमोडिटी हो गई जैसे कि गोल्ड हो गया या कॉपर हो गया, आयरन ओर हो गया, इस तरीके की कोई भी कमोडिटी आप ले सकते हैं। ये सारे सेक्टर्स ऐसे होते हैं या जिनमें जो है या तो प्राइसिंग पावर बहुत कम रहती है, यानी कि जो उसका जो बाज़ार है वो रेट तय करता है, और या तो फिर जो है उसकी डिमांड और सप्लाई का जो है बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है, क्योंकि जब एक मार्केट अप ट्रेंड में होती है, इकोनॉमिक साइकिल रिवाइव कर रही होती है, तो जो है उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा होती है, और जो है जब मार्केट डाउन ट्रेंड में होती है, यानी कि इकोनॉमिक साइकिल डाउन ट्रेंड में होती है, तो उसकी प्रोडक्ट्स की डिमांड बहुत कम रहती है।
तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं सिक्लिकल सेक्टर्स के। तो स्क्रीन पे जो आपको ये चार्ट दिख रहे हैं, इस चार्ट से जो है मैं एक्सप्लेन करूँगा कि जो है आखिर cycles जो है वो आती क्यों हैं। तो मान लीजिए ये कोई एक कंपनी है जिसमें जो है तीन तरीके के प्लेयर्स ऑपरेट कर रहे हैं। एक मोस्ट एफिशिएंट प्लेयर है, यानी कि जो लोएस्ट कॉस्ट प्रोड्यूसर है, एक मीडियोकर प्लेयर है और एक लीस्ट एफिशिएंट प्लेयर है जो कि हाईएस्ट कॉस्ट प्रोड्यूसर है। तो सबसे पहले बात करेंगे एक डाउन साइकिल की। तो डाउन साइकिल में क्या होता है कि जो है कमोडिटी की प्राइसेस जो है वो गिर जाती हैं, या जो जो उसका प्रोडक्ट है उसकी प्राइसेस गिर जाती हैं क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। तो इस केस में होगा क्या कि जो है जो मोस्ट एफिशिएंट प्लेयर है उसकी जो प्रोडक्शन कॉस्ट है वो है seventy rupees, eighty rupees mediocre player की है और नाइन्टी रुपीज़ जो है वो लीस्ट एफिशिएंट प्लेयर की है। तो इस सिनेरियो में क्या होगा कि जो है जो प्रॉफिट्स हैं, जो जो मोस्ट एफिशिएंट प्लेयर हैं उसके होंगे टेन रुपीज़ क्योंकि प्रोडक्शन कॉस्ट जो है सेवेंटी रुपीज़ है और कमोडिटी की प्राइस एट्टी रुपीज़ है। जो आपका मीडियोकर प्लेयर है वो जो है नो प्रॉफिट नो लॉस पे काम कर रहा होगा और जो लीस्ट एफिशिएंट प्लेयर है वो टेन रुपीज़ के लॉस पे चल रहा होगा। वहीं अगर हम जो है एक ऐसे सिनेरियो की लेते हैं जब रिवर्जन टू मीन होता है, जब कमोडिटी की प्राइस जो है बढ़ के एट्टी से नाइन्टी हो जाती है, तो इस बार चार्ट में आप देखेंगे कि इस टाइम पे क्या होगा ना कि जो जो आपका मोस्ट एफिशिएंट प्लेयर है उसके प्रॉफिट हो जाएंगे ट्वेंटी रुपीज़, जो आपका मीडियोकर प्लेयर है उसके हो जाएंगे टेन रुपीज़ और जो लीस्ट एफिशिएंट प्लेयर है उसके हो जाएंगे ज़ीरो रुपीज़। वहीं एक तीसरा सिनेरियो देखते हैं जो कि एक अप साइकिल या फिर अप ट्रेंड का सिनेरियो है, जब जो है आपकी कमोडिटी की प्राइस और ज़्यादा बढ़ के हंड्रेड रुपीज़ हो जाती है। तो ऐसे केस में क्या होगा कि जो आपका मोस्ट एफिशिएंट प्लेयर है उसकी थर्टी रुपीज़ हो जाएगा प्रॉफिट, जो आपका मीडियोकर प्लेयर है उसका ट्वेंटी रुपीज़ और लीस्ट एफिशिएंट प्लेयर का टेन रुपीज़। तो इंटरेस्टिंग बात क्या है ना कि जब आप डाउन ट्रेंड, जब आप डाउन साइकिल में देखेंगे तो जो मोस्ट एफिशिएंट प्लेयर है उसका जो प्रॉफिट है वो टेन रुपीज़ है, फिर ट्वेंटी रुपीज़ हो रहा है और फिर थर्टी रुपीज़ हो रहा है। यानी कि जो प्रॉफिट है वो डाउन टर्न में और जो अप टर्न में थ्री टाइम्स हो रहा है, यानी कि टेन रुपीज़ से थर्टी रुपीज़ हो रहा है। वहीं अगर आप कमोडिटी की जो प्राइस देखेंगे ना वो एट्टी रुपीज़ से बढ़ के हंड्रेड रुपीज़ हो रही है, यानी कि जो कमोडिटी की प्राइस है वो लगभग बीस पच्चीस परसेंट ही बढ़ी है, लेकिन जो उसका प्रॉफिट है वो थ्री टाइम्स बढ़ा है। तो अगर आप कोई एक कंपनी को वैल्यू कर रहे हैं PE से, तो ऑब्वियसली मतलब जो है उसका जो PE अगर आपका थ्री टाइम्स हुआ है तो उसका जो प्रॉफिट है वो थ्री टाइम्स हुआ है, तो जो कंपनी है वो भी ऑलमोस्ट जो है टू से थ्री टाइम्स हो जाएगी, क्योंकि जो है उसका प्रॉफिट थ्री टाइम्स हुआ है अप साइकिल में। और वहीं अगर आप डाउन साइकिल की बात कर, वहीं जो है अगर आप एक लीस्ट एफिशिएंट प्लेयर की बात करेंगे वो जो है माइनस टेन रुपीज़ से निकल के प्लस टेन आ गया है।
तो इसका जो प्रॉफिट है वो मतलब लॉस से जो है कवर करके जो है वो प्रॉफिट में आया है। तो इसीलिए क्योंकि होता क्या है कि जो प्रॉफिट है वो इतना ज़्यादा इंक्रीज़ करता है अगर हम परसेंटेज टर्म्स में बात करें तो इसे हम बोलते हैं ऑपरेटिंग लेवरेज। तो जितनी भी cyclical stocks होते हैं उनमें क्योंकि हाई जो आपका केपेक्स इंटेंसिव बिजनेस होता है और जो है इस वजह से जो है जब आपकी अप साइकिल आती है तो जो प्रॉफिट है वो टू थ्री टाइम्स हो जाते हैं। इनफैक्ट कुछ कुछ कंपनीज में तो जो है मतलब टेन टेन टाइम्स भी हो जाते हैं। वहीं जो है अगर आप एक डाउन टर्न में देखेंगे, एक बिल्कुल ही ख़राब सिनेरियो है, तो जो प्रॉफिट्स हैं वो अप साइकिल और डाउन साइकिल में ऑलमोस्ट वन टेंथ हो जाते हैं। या इस पर्टिकुलर एग्जांपल में देखें तो जो मोस्ट एफिशिएंट प्लेयर हैं उसके प्रॉफिट्स वन थर्ड हो गए हैं। तो ये मेन रीज़न है जिसकी वजह से हमें cycles देखने को मिलती हैं, क्योंकि जब अप ट्रेंड में होता है तो वही प्रॉफिट इतने ज़्यादा हो जाते हैं, two times, three times, four times, और इसीलिए जो है stock के प्राइस भी थ्री फोर टाइम्स हो जाते हैं। और डाउन, डाउन साइकिल में जो है stock का प्राइस भी जो है eighty eighty percent, ninety ninety percent तक गिर जाता है, क्योंकि प्रॉफिट्स भी उसी हिसाब से गिर जाते हैं। तो cyclicals में ना बहुत अच्छा पैसा बनने के चांसेस रहते हैं अगर आप उसको अच्छे से जो है उसकी साइकिल को समझ पाएँ तो। और बेसिकली अगर इस एक cyclical को हम एक हाई रिस्क लो रिटर्न या फिर एक लो रिस्क हाई रिटर्न दोनों ही तरीके का इन्वेस्टमेंट कह सकते हैं। अगर आपने सही, आ, जब उसकी जो है राइट एंट्री का टाइम है तब एंटर करा, यानी कि जब एक अप ट्रेंड में है तब एंटर करा, तो वो एक low risk high return stock की तरह काम करते हैं। वहीं अगर आपने गलत एंट्री ले ली और उसके पीक पे एंटर कर लिया तो वो एक हाई रिस्क लो रिटर्न की कंपनीज की तरह काम करती हैं। तो जो नॉर्मल जो आपकी चीज़ें होती हैं जैसे कि प्राइस अर्निंग रेशियो देखना, या फिर जो है ये देखना कि ऑपरेटिंग मार्जिन्स कैसे हैं, ग्रोथ देखना कि भाई पिछले कुछ सालों में ग्रोथ हो रही है या नहीं, और फिर उस बेसिस पे ये डिसाइड करना कि हाँ भाई ये तो कंपनी अच्छा कर रही है। और फिर लोग क्या करते हैं ना, इस तरह की कंपनीज में उसे एक्स्ट्रापोलेट कर लेते हैं आने वाले चार पाँच सालों तक, और फिर उस बेसिस पे जो है उसे वैल्यू करके उसमें इन्वेस्ट करते हैं। अब ये जो स्ट्रैटेजी है ये एक structural ट्रेंड के लिए बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी है, लेकिन cyclicals के लिए ये स्ट्रैटेजी बिल्कुल भी वर्क नहीं करती। इनफैक्ट अगर आप ये काम cyclicals में करेंगे तो आप फंस जाएंगे और आप जो है पीक पे एंटर कर सकते हैं और आप, आ, बहुत ज़्यादा पैसे लूज़ कर सकते हैं। तो cyclicals में क्या होता है ना, हमें ये जो नॉर्मल चीज़ें हैं कि लो PE देखना कि हाँ भाई PE लो है, ग्रोथ देखना, ये सब चीज़ें इतनी ज़्यादा मैटर नहीं करती हैं। क्योंकि होता क्या है कि जब एक, एक, जब एक, एक कमोडिटी है या फिर अगर इस तरीके की कंपनी है, cyclical कंपनी है जो कि पिछले तीन चार सालों से जो है अच्छी तरीके से ग्रो कर रही है, तो अगर हम उसकी अंडरलाइंग साइकिल को नहीं समझ रहे और हम ये समझ रहे हैं कि भाई, आ, ये जो है आगे भी ऐसे ही चलता रहेगा, तो हम बहुत ज़्यादा फंस सकते हैं उस कंपनी में। तो एक एग्जांपल लेके समझाता हूँ, जैसे एक case study एग्जांपल है HEG और ग्रेफाइट, ये दो कंपनीज हैं जो कि ट्वेंटी एटीन और ट्वेंटी नाइनटीन में बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से जो है इनके stock प्राइस ने जो है ग्रो किया था और उसके बाद उतनी ही तेज़ी से क्रैश हुआ था। तो आखिर हुआ क्यों था, अगर हम ये समझ पाएंगे तो आगे से जो हम इस तरह की कंपनीज़ में जो है कब एग्जिट करना है ये भी समझ पाएंगे। तो इस तरीके, तो HEG का एग्जांपल लेता हूँ। तो HEG में जो है अगर आप शेयर प्राइस देखेंगे तो एक सौ पचास साठ रुपये का शेयर प्राइस हुआ करता था 2017 में, जो कि अगर मैं पीक में देखूँ 2019 में, वो जो शेयर है वो लगभग चार हज़ार पाँच सौ रुपये तक चला गया था। यानी कि 160 से 4500 लगभग 30 गुना हो गया था within a period of like one year. और अगर आप उसके प्रॉफिट्स देखेंगे तो वो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग आपको नज़र आएंगे, क्योंकि जो प्रॉफिट थे ना इस कंपनी के वो सिर्फ ऐसे 30 40 50 करोड़ के आसपास के प्रॉफिट्स रहते थे और कभी-कभी लॉसेस भी रहते थे आ, अगर आप उसके हिस्टोरिक जो है देखेंगे। लेकिन 2019 और 2018 में जो है वो प्रॉफिट्स आपके 3000 करोड़ से भी ज़्यादा चले गए थे, यानी कि ऑलमोस्ट 100 टाइम्स हो गए थे उसके प्रॉफिट्स। अब अगर इस तरीके की कंपनीज़ में अगर हमने इन्वेस्ट किया ये सोच के कि भाई अब प्रॉफिट्स ऑब्वियसली अगर इतनी ज़्यादा अच्छी तरीके से ग्रो करें तो जो PE है वो बहुत ही कम रह गया होगा, सिर्फ 3 4 2 3 का PE रह गया होगा। और अगर हम एक ये सोच के कि यार इतने अच्छे तरीके से प्रॉफिट्स ग्रो करें तो जो PE है वो इतना कम है और साथ साथ जो है ग्रोथ भी हमें नज़र आ रही है, रेवेन्यू ग्रोथ भी नज़र आ रही है, ये सोच के अगर हम इन्वेस्ट करेंगे ना तो हम उसके पीक में फंस जाएंगे। और लेकिन हमें समझना क्या रहेगा ना इस तरीके की कंपनीज़ में कि इसका जो है बिजनेस मॉडल क्या है, यानी कि क्या ये कमोडिटी है, क्या एक प्राइसिंग पावर है, तो ये जो प्रॉफिट्स हैं क्या वो सस्टेनेबल प्रॉफिट्स हैं या वो टेम्परेरी प्रॉफिट्स हैं। अगर वो सस्टेनेबल प्रॉफिट्स हैं तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर वो टेम्परेरी प्रॉफिट्स हैं तो हमें ये समझना रहेगा कि उनके पीछे का रीजंस क्या है। तो अगर इस पर्टिकुलर कंपनी की बात करूं तो उसके जो रीज़न था वो ऑब्वियसली ये था कि जो अंडरलाइंग एसेट है, यानी कि इस केस में जो ग्रेफाइट इलेक्ट्रोड्स ये लोग प्रोड्यूस करते हैं, उनकी जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो कर रही थी। तो हमें करना क्या था, उसकी साइकिल को, उस कंपनी को, कंपनी के स्टॉक प्राइस को देखने की बजाय ना इस तरह की कंपनीज में जो अंडरलाइंग एसेट होता है उसकी साइकिल को ट्रैक करना होता है। और अगर आप उसकी साइकिल को सही तरीके से पकड़ पाएंगे तो आप उसमें सही टाइम पे इन्वेस्ट कर पाएंगे। तो अब बात आती है कि आखिर हमें इस तरीके की सेक्टर्स में या इस तरीके की कंपनीज़ में कब एंटर करना है। तो बहुत ही कोई एक सिंपल आंसर नहीं है। इस तरीके की कंपनीज़ में इन्वेस्ट करना एक नॉर्मल कंपनी की कंपैरेटिवली काफ़ी डिफ़िकल्ट रहता है, क्योंकि हमें जो है सिर्फ एक कंपनी को पढ़ के जो है हम आइडिया नहीं लगा सकते कि क्या जो वो कंपनी है वो अच्छा कर रही है, करेगी फ्यूचर में या बुरा। इसके लिए हमें करना क्या होता है, हमें पूरे सेक्टर को देखना होता है, उस पर्टिकुलर सेक्टर की सारी कंपनीज़ को देखते हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ कि अगर मान लीजिए होटल्स हैं, जैसे होटल्स एक cyclical stock होते हैं, तो होटल्स जो है ऑब्वियसली कैपिटल इंटेंसिव हैं और जो है उनमें क्या रहता है कि आप कुछ की मैट्रिक्स देख सकते हैं, जैसे कि ऑक्यूपेंसी रेट वगैरह देख सकते हैं। और ऐसे इंडस्ट्री देखिए, अगर आप ऐसे 8-10 होटल्स की ऑक्यूपेंसी रेट देखेंगे, उनके एवरेज रूम पर रेंट देखेंगे, तो आपको आइडिया लगेगा कि भाई रेंट अगर ग्रोइंग प्रोफाइल में है तो उससे आपको ये समझ में आएगा कि अच्छा एक इकॉनमी जो है वो अच्छा कर रही है, लोग काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल कर रहे हैं और ये जो ट्रेंड है आपको पकड़ना रहेगा कि जो है क्या जो है ऑक्यूपेंसी रेट जो है ऑलरेडी बॉटम आउट हो गए हैं, क्या वो अब जो है इंक्रीज़ करना शुरू होंगे। सिमिलरली जैसे मैं कोई और एग्जांपल लेता हूँ, जैसे अगर आप किसी कमोडिटी का एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि यही आयरन ओर की बात करता हूँ, तो आयरन ओर में जो है ये एक ग्लोबल कमोडिटी है, ये सिर्फ इंडिया में सीमित नहीं है, इसके जो रेट्स हैं ना वो ग्लोबली तय होते हैं किसी भी कमोडिटी के। तो इसमें क्या है, आपको वर्ल्ड की जो लार्जेस्ट कमोडिटी मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो आपके प्रोड्यूसर्स हैं, उनकी जो है कॉस्ट देखनी रहेगी कि अच्छा वो किस कॉस्ट पे प्रोड्यूस कर रहे हैं और साथ साथ जो है वो कितना प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो काफ़ी बार क्या होता है कि जो है नई माइंस एंटर करती हैं तो हमें ऑब्वियसली वो जो है कॉशन, तो अगर आपको ओवरऑल वर्ल्ड में पता होगा कि अच्छा जो है इतनी जो है आपकी डिमांड है, इतनी आपकी सप्लाई है और जो अच्छा नई माइन एंटर कर रही है तो वो जो है हाँ, कितना कैपेसिटी जो है प्रोड्यूस करेगी, तो आपको ग्लोबल इवेंट्स में उस पर्टिकुलर सेक्टर के जो है फेमिलियर रहना पड़ेगा और उसकी जो साइकिल है उसे ट्रैक करना होगा। जैसे मैं अगर आयरन ओर की बात करूँ तो ब्राज़ील की जो माइन है वो पिछले कुछ सालों से जो है लगभग एक, एक सवा साल से बंद है, उसे वेल, वेल वी एल ई करके एक माइन है। तो उसमें हुआ क्या है कि भाई गवर्नमेंट ने जो है कुछ रीजंस की वजह से वहाँ का जो कोर्ट है उन्होंने जो है उसे शट डाउन कर रखा है। सिमिलरली कॉपर की एक माइन है आपकी वेदांता वालों की स्टरलाइट कॉपर करके, वो भी जो है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की वजह से बंद चल रही है। तो जैसे कि अगर हमें पता चलता है कि अच्छा ये जो माइन है अगर कल को वापस खुलती है तो अच्छा उससे कितना जो है कॉपर उससे जो है ऐड हो सकता है, कितने उसकी जो है लाइफ है, हर माइन की जैसे एक लाइफ होती है, तो और ओवरऑल जो है डिमांड कितनी है इंडिया में, सप्लाई कितनी है, ये सब चीज़ें ट्रैक करके आपको आइडिया लगता है कि कब जो है एक अच्छा टाइम है एंटर करने का। तो जनरली जो अच्छा टाइम होता है वो तब होता है जब एक particular sector at at its worst होता है, क्योंकि उस टाइम पे आपको स्टॉक उसका चीपेस्ट प्राइस पे मिलता है और वहीं जब इकोनॉमी ऑलरेडी बहुत अच्छा कर रही होती है, पीक पे होती है, तो वो टाइम होता है एग्जिट करने का। तो इस पर्टिकुलर केस में अगर मैं माइनिंग की बात करूँ तो जब एक, एक पर्टिकुलर सेक्टर बिल्कुल आउट ऑफ फेवर है तो उस टाइम पे जो है हमें ये देखना रहेगा कि क्या उसका फ्यूचर उससे ब्राइट नज़र आता है या और ज़्यादा ख़राब नज़र आता है। जैसे मैं एक और एग्जांपल देता हूँ आपको, जैसे कि शिपिंग सेक्टर है, अगर किसी ने भी शिपिंग सेक्टर में वर्ल्ड वाइड पिछले दस सालों में पैसा लगाया है तो उसने अपना बहुत पैसा गंवाया होगा, इस बात की मैं गारंटी दे सकता हूँ। क्योंकि शिपिंग सेक्टर में हुआ क्या था कि ट्वेंटी टेन में, ट्वेंटी नाइन, टू थाउजेंड नाइन और टू थाउजेंड टेन में हुआ क्या था कि भाई बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से डिमांड ग्रो कर रही थी, तो हुआ क्या था बहुत ज़्यादा लोगों ने जो है शिप्स ऑर्डर कर दिए थे।
तो शिपिंग इंडस्ट्री में एक कॉन्सेप्ट होता है ऑर्डर बुक का, यानी कि उसका मतलब ये होता है कि भाई जो एग्जिस्टिंग आपके जो शिप्स हैं, जो एग्जिस्टिंग फ्लीट है, उसका कितना परसेंट जो है आपने ऑर्डर कर रखा है जो कि आने वाले कुछ सालों में आपकी फ्लीट में एंटर कर जाएगा। तो उसमें उस टाइम पे हुआ क्या था कि जो ऑर्डर बुक थी ना वो बहुत ही ज़्यादा हाई चली गई थी, ऑलमोस्ट 40-50% तक चली गई थी। यानी कि all the players were trying to make their capacity one and half times. तो हुआ क्या था कि भाई आने वाले कुछ सालों में जो है ओवर कैपेसिटी हो गई थी, बहुत ज़्यादा शिप्स हो गए थे। और फिर जब, जब डाउनटर्न आया, जब एक्चुअली में जो है उतने ज़्यादा शिप्स की रिक्वायरमेंट नहीं थी, तो आने वाले 10 सालों तक जो है जो आपकी जो ओवर कैपेसिटी थी और जो आपके जो लॉसेस थे वो बहुत सी कंपनीज़ में हो रहे थे। और अभी तक भी जो है अगर आप देखेंगे ना 2018 2019 तक भी जो है वो रिकवर नहीं कर पाए थे। तो फाइनली अब जाके जो एक्स्ट्रा शिप्स थे, थे वो अब जाके एब्जॉर्ब हो पाए हैं इकोनॉमी में, धीरे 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 जैसे जैसे आपकी डिमांड जो है उनकी इंक्रीज़ करी है और जैसे जैसे पुराने शिप्स जो है वो रिटायर हुए हैं। तो अगर आप अब देखेंगे जाके जो ऑर्डर बुक है वो ऑलमोस्ट सिर्फ छः परसेंट सात परसेंट के आसपास रह गई है। तो अब जैसे अगर शिपिंग की बात करें तो वो आ, मतलब ऑब्वियसली सिर्फ ये एक फैक्टर नहीं है, और भी चीज़ें आपको देखनी रहेंगी कि भाई डिमांड भी ग्रो करनी चाहिए। लेकिन अगर आप ऑर्डर बुक के पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो शिपिंग इंडस्ट्री अब जो है एक ऐसे फेज़ में आ गई है जबकि जिसमें जो है आपको ओवर कैपेसिटी की जो प्रॉब्लम है ना वो धीरे धीरे कम होती हुई नज़र आ रही है और आने वाले कुछ सालों में मुझे लगता है कि शिपिंग इंडस्ट्री जो है वापस से ग्रो करेगी। तो इस तरीके की चीज़ें आपको देखनी रहती हैं। सिमिलरली एग्जिट का डिसीजन भी बहुत सिमिलर ही है। जब आपका जो है अगर आप सुनते हैं कि कोई कंपनी केपेक्स करने वाली है तो वो जो है आपके लिए एक अलार्म बेल की तरह काम करनी चाहिए, क्योंकि अगर वो कंपनी केपेक्स करने वाली है तो obviously it's not a sell signal के बस केपेक्स करने वाली है तो इमीडिएटली उठा के बेच दिया, क्योंकि जब वो केपेक्स करने वाली है उससे हमें क्या पता चलता है। जैसे सीमेंट की बात करूँ तो सीमेंट में अल्ट्राटेक हुआ और काफ़ी कंपनीज अब जो है केपेक्स कर रही हैं, तो उससे हमें ये सिग्नल मिलता है कि अच्छा डिमांड बहुत स्ट्रांग है और जो एग्जिस्टिंग हमारी जो कैपेसिटी है ना वो पूरी नहीं पड़ पा रही है। तो ऑब्वियसली आने वाले एक दो साल बहुत अच्छे रहने वाले हैं, लेकिन जब वो कैपेसिटी एक्चुअली में सिस्टम में आएंगी उससे पहले ऑब्वियसली हमें एग्जिट करना है, क्योंकि जब वो कैपेसिटी एक्चुअली में आएगी तो बहुत ज़्यादा कैपेसिटी आएगी और जो है उस टाइम पे जो आर ओ सीज़ है ना वो बहुत तेज़ी से डिक्लाइन करेंगे और जो आपकी प्राइसिंग पावर है वो भी डिक्लाइन करेगी, क्योंकि डिमांड ऑब्वियसली उतनी अच्छी तरीके से ग्रो नहीं कर पाएगी जितनी ज़्यादा कैपेसिटी सिस्टम में एंटर करेगी। क्योंकि होता क्या है कि भाई कंपटीशन होता है बहुत सारी कंपनीज़ में, तो अगर एक कंपनी जो है अपनी कैपेसिटी इंक्रीज़ कर रही है तो दूसरी कंपनी भी जो है अपनी कैपेसिटी इंक्रीज़ करना चाहती है, क्योंकि वो नहीं चाहते कि वो अपना मार्केट शेयर लूज़ करें।
तो ये जो है हमारे डिसीजन रहते हैं सेल करने के। तो जनरली अगर आप देखेंगे, अगर वो एक कंपनी पिछले कई सालों से, तीन चार सालों से एक डाउन साइकिल में चल रही है तो वो एक अच्छा टाइम है उस कंपनी को एनालाइज करने का और ये देखने का कि उसकी डिमांड सप्लाई का क्या कैसा चल रहा है। और हर एक पर्टिकुलर सेक्टर के लिए जो डिमांड सप्लाई की जो मैट्रिक्स होती हैं वो अलग होती हैं। जैसे मैंने शिपिंग का बताया, ऐसे ही अगर आप कोई कमोडिटी देखेंगे तो उसमें जो है आपकी इन्वेंट्री लेवल्स होते हैं कि भाई कितने जो है इन्वेंट्री स्टोर्ड है और साथ साथ जो है कितना प्रोडक्शन हो रहा है, ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं। अगर आप होटल में देखेंगे तो ऑक्यूपेंसी रेट होते हैं, तो हर इंडस्ट्री के अलग मैट्रिक्स होते हैं ट्रैक करने के, आ, वो आपको देखने रहेंगे। जब वो अपने वर्स्ट पे होंगे, that is a good time to worst से जो है जब वो धीरे धीरे इंप्रूव करना शुरू कर रहे हैं, that is a good time to enter. और जब वो एक्चुअली में बहुत अच्छा कर रहे हैं और when everybody is attracted to it, that is a good time to actually exit that particular sector, क्योंकि ऑलरेडी मोस्ट लाइकली जो है उसकी पीक बन गई होगी। अगर आप और डिटेल में जानना चाहेंगे कि भाई आ, कुछ case studies के साथ कि cyclicals को कैसे एनालाइज करते हैं, तो I would recommend कि एक बंदा है Jiten Parmar, आ, उनका जो है आप यूट्यूब वीडियोस हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन में डाली हुई हैं, आप वो जो है लगभग एक डेढ़ घंटे की वीडियोस हैं, बट अगर आप वो वीडियोस देखेंगे ना तो आपको बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी cyclicals की कि cyclicals में कैसे क्या-क्या देखना रहता है, कब एंटर करना होता है। आ, तो I would recommend कि आप वो वीडियो ज़रूर देखें। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा कि cyclicals को कैसे एनालाइज करते हैं, क्या-क्या चीज़ें देखनी रहती हैं, कब एंट्री करते हैं, कब एग्जिट करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं कोई एक रियल case study के साथ आपको और डिटेल में एक्सप्लेन करूं तो आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा। आ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.